एंजाइटी किसी को भी किसी भी चीज से हो सकती है और अगर सही समय पर इसे ट्रीट ना किया जाए तो ये डिप्रेशन का रूप भी ले सकती है। और जो भी इंसान एंजाइटी से पीड़ित होता है उस व्यक्ति को एंजाइटी अटैक भी आ सकता है। आपने एंजाइटी के बारे में बहुत सुना होगा, लेकिन ये नहीं जानते होंगे कि नजरअंदाज किए जाने पर ये डिप्रेशन और एंजाइटी अटैक का भी रूप ले सकता है। एंजाइटी किसी को भी किसी भी चीज से हो सकती है, जैसा अभी हमने आपको बताया। कुछ लोगों को पब्लिक के बीच में बोलने को लेकर एंजाइटी यानी टेंशन हो जाती है, तो बच्चों को उनके एग्जाम्स को लेकर एंजाइटी हो जाती है। आमतौर पर एक एंजाइटी को उतनी इम्पोर्टेंस नहीं देते जितनी कि उसे देनी चाहिए, और यही वजह है कि आजकल बहुत से यंगस्टर्स एंजाइटी डिसऑर्डर को फेस कर रहे हैं। सिर्फ यंगस्टर्स ही नहीं बल्कि आप तो बच्चों में भी एंजाइटी के लक्षणों को काफी हद तक नोट कर सकते हैं। बच्चों में ऐसे लक्षणों के मोटे तौर पर चिंता या फिर उतावलेपन को नाम दे दिया जाता है। तो बेसिकली एंजाइटी अटैक होता क्या है? एंजाइटी को इग्नोर किया जाए तो ये एंजाइटी अटैक का रूप ले सकता है। ये एक ऐसी सिचुएशन होती है जिसमें इंसान को हर वक्त इस बात का डर लगा रहता है कि कुछ गलत होने वाला है। ये पैनिक अटैक से एकदम अलग होता है। पैनिक अटैक के लक्षण एंजाइटी अटैक की तुलना में ज्यादा घातक होते हैं और एंजाइटी अटैक में व्यक्ति को हर समय चिंता, डर और बेचैनी महसूस होती है। दिल की धड़कनें उनकी तेज हो जाती हैं और उनकी सांस फूलने लगती है। इसीलिए एंजाइटी को हल्के में कभी ना लें और हमेशा जब भी आपको ऐसी कुछ चीजें या फिर लक्षण महसूस हो तो तुरंत अपने डॉक्टर से जरूर संपर्क करें। तो बेसिकली एंजाइटी के लक्षण क्या हैं? एंजाइटी से पीड़ित व्यक्ति टेंशन और डर में रहता है। इसके अलावा वो खुद को दूसरे लोगों से काट लेता है। वो अकेले रहना ज्यादा पसंद करता है और उन्हीं बातों के बारे में ज्यादा सोचता है जो उसे दुख देती हैं। सांस फूलने और दिल की धड़कन बढ़ने के अलावा एंजाइटी के शिकार व्यक्ति को नींद नहीं आती और वो रात भर जागता रहता है। उस वक्त उस व्यक्ति के मन में नेगेटिव थॉट्स ही ज्यादा चलते रहते हैं। एंजाइटी के अंदर लोगों के सर में दर्द होने लगता है और किसी भी काम को करने में उनका मन नहीं लगता। एंजाइटी से अगर कोई व्यक्ति पीड़ित है तो उसे डायरिया भी हो सकता है और कई बार तो उबकाइयां भी उन्हें आने लगती हैं। एंजाइटी में लोगों का मुंह सूखने लगता है और व्यक्ति बेहोश होने की कगार तक भी पहुंच जाता है। जो लोग एंजाइटी डिसऑर्डर्ड हैं उन्हें अपनी कुछ आदतें बदलने की बहुत हद तक जरूरत है। जैसे कि अगर आप बहुत ज्यादा कॉफी पीने के शौकीन हैं तो इसे कम कर दीजिए। ज्यादा कैफीन पीने से हार्ट बीट बढ़ जाती है और ये व्यक्ति को नर्वस फील करा सकती है।
ज्यादा कॉफी पीने से कई समस्याएं हो सकती है, जैसे कि हथेलियों से पसीना निकलना, कान बजना और बहुत तेज दिल धड़कना। इर्रेगुलर ईटिंग हैबिट से भी लोगों को एंजाइटी की समस्या बहुत हद तक घेर लेती है। कई लोग सुबह का नाश्ता छोड़ देते हैं या फिर दिन भर कुछ नहीं खाते, बिना कुछ खाए सो जाते हैं या कुछ जंक फूड खाकर सो जाते हैं। ये सभी आदतें शरीर की रोग प्रतिरोधक क्षमता को तो कमजोर बनाती ही हैं, साथ ही एंजाइटी के स्तर को और ज्यादा बढ़ावा देती हैं। भूखे रहने से स्ट्रेस लेवल आपका बढ़ जाता है और आपकी ब्लड शुगर का लेवल भी गिर जाता है, जिससे एंजाइटी आपको हो सकती है। एंजाइटी से ग्रस्त कई लोग देर रात तक नहीं सोते और तनाव को अपने ऊपर और हावी होने देते हैं। वो बढ़ता हुआ तनाव उनकी बची कुची हुई नींद को भी उड़ा देता है। फिर ये तनाव दिन में भी आपका पीछा नहीं छोड़ता, इसीलिए देर रात तक खुद को ना जगाएं। एक दिनचर्या बना ले और कोशिश करें जितनी जल्दी हो सके आप बिस्तर पर चले जाएं। और बस इसी तरीके की कुछ एक चीजें लोगों को नहीं करनी चाहिए अगर उन्हें एंजाइटी से बचना है और एंजाइटी अटैक से खुद को दूर रखना है तो। आज की इस वीडियो में बस इतना ही। जल्द आपसे मुलाकात होगी एक बिल्कुल नए वीडियो में एक बिल्कुल नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए बने रहिए हमारे साथ और ऐसी ही और भी बहुत सारी amazing self help informational videos के लिए हमारे साथ बने रहिए और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। So this is Divya from tegonity.com। जल्द आपसे मिलते हैं, तब तक के लिए अलविदा, जय हिंद।